बिग बॉस सीजन 14 से चुड़ी बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है बड़ी खबर ये है कि बिग बॉस के मेकर्स जैस्मिन बसीन को कनफेशन रूम में बुलाते हैं कनफेशन रूम में बुलाते हैं आखिर किस वज़े से जैस्मिन बसीन को शो के मेकर्स क्या है इसके पीछे की अस्री वज़ा कहीं रूबीना दिलेक तो नहीं है इसके पीछे की अस्री वज़ा आईए हम आपको आज के खास रिपोर्ट में यही बात पूरे विस्तार से बताते हैं लेकिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के घंटे को दबाना बिलकुल भी न भुलें हम आपको बता देना चाहते हैं कि जैस्मिन बसीन को बीती राज शौक पे शौक लग रहा है पहले पारच शाबड़ा ट्रेंड के बारे में बता देते हैं जैस्मिन बसीन, एली गोनी और साती साथ वहां रहुल कृष्णवैद्य भी थे और वहां पर जान कुमार शानू भी थे जब पारच शाबड़ा कहते हैं रहुल कृष्णवैद्य के सामने रुबिन दिले की तारीफ करते हैं रुबिन दिले के 16 मिलियन के ट्रेंड के बारे में बात करते हैं और जब ये बात एली गोनी जैस्मिन बसीन को बताते हैं तो जैस्मिन बसीन का चहरा पूरी तरह से उ जब पारच शाबड़ा एली गोनी का साथ नहीं देते हैं राहुल किष्णवैद्य का साथ नहीं देते हैं रुबिन दिले का साथ देते हैं यहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा छटका लगता है जैस्मिन बसीन को और जैस्मिन बसीन यही सारी की सारी बातों से काफी ज़्य ये भी हो सकती है जोतिका दिलैक और एली गोनी के बीच में बढ़ रही है नस्दिक्या दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे हैं दोनों अपने अपने जर्नी के बारे में बता रहे हैं जहां पर जोतिका दिलैक रूबिन दिलैक की जर्नी को बाहर से देख कर आई ह और उनकी जर्नी को बता रही है एली गोनी से और एली गोनी भी अपने जर्नी के बारे में बता रहे हैं जास्मीन बसीन के जर्नी के बारे में बात कर रहे थे और ये बात को देख लेती हैं ये बात को सुन लेती हैं जास्मीन बसीन जास्मीन बसीन को यहाँ पर सबसे बड़ खराब हो रही है तो जैस्मिन बसीन को कनफेशन रूम में इसी बड़ी वज़े से बुलाते हैं बिक बॉस के मेकर्ज और पुछते हैं कि उनका हेल्थ अभी कैसा है और साथी साथ इन्हें कनफेशन रूम में बुलाया चाता है तो वो सिर्फ और सिर्फ रूबिन दिलेक की वज़े से क्योंकि रूमिन दिलेक की जी से पूरी तरह से जल गई है बुन गई है जैस्मिन बसीन